Welcome back everyone and इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया के पेट्रोलियम सेक्टर के बारे में। बट पेट्रोलियम सेक्टर को समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा यहाँ पे क्रूड ऑयल को एंड क्रूड ऑयल का क्या लिंक होता है Inflation के साथ में। तो सबसे पहले ये समझिए कि क्रूड ऑयल का रेट जब भी बढ़ता है तो Inflation जो है वो हमें बढ़ते हुए नजर आती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब क्रूड ऑयल का रेट बढ़ता है तो अल्टीमेटली पेट्रोल के रेट्स बढ़ते हैं। पेट्रोल के रेट्स बढ़ने की वजह से हर एक चीज पे जो शिपिंग कॉस्ट है वो बढ़ती हुई नजर आती है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो एंड प्राइस होता है उसको एडजस्ट करना पड़ता है, जिसकी वजह से आप अल्टीमेटली यहाँ पे एक प्राइस हाइक देखते हैं। तो ये एक रिलेशन है जो आपको डायरेक्टली समझना चाहिए, जिसकी वजह से क्रूड ऑयल जो है Inflation के साथ में ज्यादातर लिंक किया जाता है। अब क्रूड ऑयल की अगर हम लोग बात करते हैं, क्रूड ऑयल की मार्केट की बात करते हैं, तो जितने भी ये गल्फ कंट्रीज हैं इनके पास में सबसे अच्छे रिजर्व्स है एंड इनके पास में जो है सबसे अच्छी सप्लाई है यहाँ पे क्रूड ऑयल की। तो वो एक फैक्टर आपको यहाँ पे देखना चाहिए। सेकंड, अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं लॉन्ग टर्म विजन के क्रूड ऑयल के, तो आप एक चीज समझिए कि आने वाले 10 साल में, आने वाले 20 साल के अंदर, within the next 2 decades यहाँ पे काफी ज्यादा चांसेस है कि काफी सारी चीजें जो है ईवी पे शिफ्ट करेंगी। तो क्या इसका मतलब ये है कि क्रूड ऑयल की या पेट्रोल की डिमांड खत्म हो जाएगी? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं जो बड़े कंज्यूमर्स हैं इस इंडस्ट्री के, तो जैसे कि यहाँ पे बड़े मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हो गए, उनको बड़ी मशीनरी को ऑपरेट करने के लिए यहाँ पे पेट्रोल और डीजल की रिक्वायरमेंट होता है। साथ ही में अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे एयरलाइन इंडस्ट्रीज की, तो उनको भी रिक्वायरमेंट रहेगी इसकी। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल क्रूड ऑयल को रिप्लेस कर देगा, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आएंगे या फिर जितनी भी चीजों में इलेक्ट्रिफिकेशन होगी, ऐसा नहीं है, डिमांड रहेगी। हाँ, डिमांड थोड़ी सी हैम्पर जरूर होती है नजर आ सकती है। तो मुझे लगता है आपको लॉन्ग टर्म में वो देखना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे थोड़ा सा पेट्रोलियम सेक्टर के बारे में। अब यहाँ पे समझते हैं कि इंडिया ने लास्ट 1 ईयर में इस सेक्टर से कैसे बेनिफिट किया है। तो यहाँ पे रिसेंटली जो रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ, उसके बाद में काफी सारी कंट्रीज ने रशिया के ऊपर सैंक्शन लगा दिया एंड उनसे जो है वो लोग यहाँ पे क्रूड ऑयल लेना नहीं पसंद कर रहे थे। यहाँ पे इंडिया ने क्रूड ऑयल रशिया से लिया एंड उसके बाद में उस पे, उसको रिफाइन किया, रिफाइन करके जो है बाकी सारी कंट्रीज को बेचा, जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो लास्ट 1 ईयर के अंदर रिफाइंड पेट्रोलियम का जो एक्सपोर्ट रहा है इंडिया के अंदर, वो बहुत ही अच्छा कंपोनेंट देखने को मिला। अब अगर हम लोग बात करते हैं उन कंपनीज के बारे में जो एक्टिवली पार्टिसिपेट करती हैं, तो उनमें मेजर कंपनीज अगर आप देखोगे तो वो पीएसयू ओन्ड है। इनफैक्ट यहाँ पे जो रिफाइंड ऑयल का इतना ज्यादा एक्सपोर्ट हुआ था, उसमें भी काफी सारी पीएसयू कंपनीज को बेनिफिट होता हुआ नजर आया था। अब अगर हम लोग बात करते हैं अल्टीमेटली इन कंपनीज के बारे में जो पेट-, जो पेट्रोलियम डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर है, जैसे कि यहाँ पे हम लोग बात करें बीपीसीएल की, एचपीसीएल की, जो पेट्रोलियम डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर है, तो जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं उनको प्राइसिंग पावर नहीं मिलती है। साथ ही में जितने भी स्टेट्स हैं हर जगह पे अलग-अलग यहाँ पे टैक्सेस हैं जो लगाए जाते हैं पेट्रोल के ऊपर, तो वो एक डिफाइनिंग फैक्टर रहता है इन कंपनीज के लिए। अगर इनके पास में रिजर्व्स बहुत अच्छे प्राइस पे पड़े हैं तो किसी क्वार्टर में आप देखेंगे इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बहुत बढ़ जाता है। इनफैक्ट आप देखेंगे किसी किसी ईयर के अंदर एनुअल सेल्स ही ऐसी रहती है कि यहाँ पे कंपनी ने बहुत जबरदस्त सेल्स करी और साथ ही में मार्जिन भी बहुत अच्छा बना लिया। तो ये जो है एक एक्सेप्शनल पीरियड्स होते हैं जब इनके पास में बहुत अच्छे प्राइसेस पे रिजर्व्स होते हैं।
साथ ही में जितनी भी ये कंपनीज है, जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे बीपीसीएल, एचपीसीएल के बारे में, ये ऐसी कंपनीज हैं जो पेट्रोलियम डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर तो हैं ही, साथ ही में अगर हम लोग बात करते हैं तो ये बड़ी कंपनीज को और बड़े क्लाइंट्स को भी सर्व करते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे ओएनजीसी और एमआरपीएल के, तो वो उनका अल्टीमेट एम रहता है थोड़े से बड़े क्लाइंट्स को केटर करना। जैसे कि एमआरपीएल जो है यहाँ पे एविएशन इंडस्ट्री के अंदर काफी अच्छा एक्सपोजर रखता है एंड आपने काफी सारे एयरपोर्ट्स पे एमआरपीएल के टैंकर्स भी देखे होंगे, तो उससे आपको एक आइडिया लग सकता है। तो ये लोग जो है बेसिकली यहाँ पे इंडस्ट्री वाइज केटर करना ज्यादा प्रेफर करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इन्फॉर्मेटिव लगा है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you guys in the next episode.